तो फ्रेंड्स, आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से सॉल्यूशन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स प्रश्नावली 2.4 का क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Applied Mathematics-3 का। और ये बता दें आपको डिप्लोमा के लगभग सभी सेमेस्टर के स्टूडेंट में है मैथ, हो सकता है सिविल इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट हैं उनमें ना हो। तो इन सब के बारे में आज हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स से आगे हम बढ़ेंगे 2.4 के, और इसके पहले के यानी क्वेश्चन नंबर फाइव तक का पूरा सॉल्यूशन आपको हमने दे दिया है। आप लोग जाइएगा, प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, Diploma Third Semester Math नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ पर वीडियो आपको मिल जाएगा। और इन, इसका जो बुक है, आपकी बुक की पीडीएफ जो है Applied Mathematics-3 की, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल जो है, Telegram AKC TECHNICAL CLASSES name से है, क्या है, AKC TECHNICAL CLASSES name से है, वहाँ पर जाकर आप लोग ज्वाइन हो जाएगा। आप लोगों को डिप्लोमा के थर्ड सेमेस्टर के सभी बुक का पीडीएफ मिल जाएगा। डिप्लोमा के थर्ड सेमेस्टर के सभी बुक का पीडीएफ मिल जाएगा, चाहे जो भी ब्रांच हो। तो आप लोग देरी मत कीजिए, जाकर ज्वाइन कीजिए और अपनी बुक से तैयारी करते रहिए। आप लोग हमारे WhatsApp Group से भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका कह रहा है के का मान ज्ञात करें जिसके लिए three x minus y plus two z is equal to one, two x plus y plus three z is equal to one, x minus three y plus k z is equal to zero का अद्वितीय हल होगा। तथा ये भी दिखाएं कि यदि के माइनस टू एक निकाय जो है वह असंगत होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको हम बताते हैं संगत असंगत होता कब है। हमने आपको बहुत गहराई से बहुत विस्तार पूर्वक बताया है जो अन्य पिछली वीडियो सब आई थी, और आप लोग अगर नहीं देखें तो प्लेलिस्ट मिल जाएगी Diploma Third Semester Math, वहाँ से देख लीजिएगा और समझ में भी आने लगेगा। यहाँ पर थोड़ा हम नज़र डाल लेते हैं कि संगत और असंगत होता कब है। देखिए एक होता है आपका क्या, एक होता है आपका गुणांक आव्यूह जिसे ए बोलते हैं, और एक होता है संवर्धित आव्यूह जिसे ए संवर्धित बी बोलते हैं। अगर इनकी जो रैंक होती है, अगर इनकी जो रैंक होती है वह दोनों बराबर आ जाती है तो जो समीकरण रहते हैं वो क्या हो जाते हैं, संगत हो जाते हैं और उनके हल भी होते हैं, उनके कुछ वैल्यू निकलती हैं। लेकिन अगर इन दोनों की रैंक जो है सेम नहीं आती है तो इनकी मतलब ये असंगत हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं ये कैसा है। तो सबसे पहला रूल हमने आपको बताया था इसे सॉल्व करने के लिए, सबसे पहले उसे A x is equal to B के रूप में लिखते हैं, जो भी इक्वेशंस दिए रहते हैं इसे आप लोग आप ये रूप भी बोल सकते हैं। तो ए का मतलब क्या है आपको जान, अगर आपने पढ़ा होगा तो जाना होगा कैसे। तो ए मीन्स मतलब आव्यूह, जो फर्स्ट इक्वेशन है three x minus y plus two z, इसके गुणांक को लिखते हैं। तो देखिए थ्री है, माइनस वाई है और टू है। सेकंड इक्वेशन में टू है, वन है और थ्री है तो two one three. Third equation में x minus three and k है तो इसकी जगह लिखा one minus three and k, और एक्स की जगह आप लोग लिखते थे एक्स वाई जेड कॉलम के रूप में, एंड बी की जगह लिखते थे जो सभी इक्वेशन के इक्वल में होता है तो उसको हमने लिख दिया वन वन एंड ज़ीरो। उसके बाद इतना होने के बाद जो ही सेकंड रूल अप्लाई करते थे तो सेकंड रूल में क्या करते थे, आपने वीडियो में देखा होगा, हमने आपको बहुत अच्छी प्रकार से बताया है। सेकेंड रूल में ये होता था तुरंत ही उसका हम क्या कर लेते थे, संवर्धित आव्यूह में चेंज कर लेते थे, ऑगमेंटेड Matrix में उसे हम चेंज कर लेते थे। तो उसका मतलब होता है ए रेशियो बी, ये जो रेशियो का चिन्ह आप लोग को हम यहाँ बता रहे हैं वही संवर्धित आव्यूह का चिन्ह होता है। तो ए रेशियो बी का मतलब क्या होता है, यानी सबसे पहले ए लिख दिया जाएगा, ए की वैल्यू जितनी भी है, ए की वैल्यू आपकी जो भी है लिखती जाएंगी, उसके बाद सब में रेशियो रेशियो लगा के बी की वैल्यू लिखती जाएंगी, जैसा कि आपको नीचे दिख रहा है। नीचे क्या दिख रहा है ए रेशियो बी में, आव्यूह ए की वैल्यू लिखे गई हैं, सबके सामने रेशियो लगा के फर्स्ट इक्वेशन के सामने की वैल्यू बी में वन थी, सेकंड में वन थी और थर्ड में जीरो थी। इतना हमने कर लिया। अब इसके बाद हम करते क्या हैं, अब इसके बाद हम एलिमेंट्री मेथड लगाकर जो ए रेशियो बी है इसको हम अपर ट्रायंगुलर Matrix में चेंज करते हैं। अपर ट्रायंगुलर Matrix या बोल सकते हैं आप लोग इसको एक रूप में और सोपानक रूप या एसलान फॉर्म में इसे हम चेंज करते हैं। तो एसलान फॉर्म क्या होता है, सोपानक रूप क्या होता है, अपर ट्रायंगुलर Matrix क्या होता है, इन सब की हमने एक अलग अलग से स्पेशल वीडियो बनाई है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में एक बार विजिट जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आपको सब समझ में नहीं आएगा तो आप लोग एक भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो देखिए एक बार एक नज़र डाल लेते हैं। जो मुख्य विकर्ण के नीचे के अवयव होते हैं वह शून्य अगर हो जाते हैं तो वह अपर ट्रायंगुलर Matrix के अंतर्गत आता है, यानी उच्च त्रिभुजीय के अंतर्गत आ जाता है। तो मतलब इसमें करना क्या है, इसमें टू को, वन को और माइनस थ्री को हमें करना है जीरो। तो आइए करते हैं इसको जीरो। तो इसको हम चेंज करेंगे और एलिमेंट्री मेथड से, प्रारंभिक रूपांतरण विधि से, तो उस पर भी हमने आपको वीडियो के माध्यम से बताया है। तो इसलिए कह रहे हैं आप लोग एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिएगा। तो देखिए हम करते क्या हैं, हम करते क्या हैं, देखिए सबसे पहला काम आपको ये करना रहता है, अगर थर्ड एलिमेंट में अगर आपको वन दिख रहा है और फर्स्ट ही एलिमेंट थर्ड रो में अगर फर्स्ट एलिमेंट वन दिख रहा है तो ऐसा कुछ कीजिए, ये वन जो है ना ये फर्स्ट वाले में चला जाए, फर्स्ट रो में चला जाए। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इंटरचेंज कर सकते हैं। तो आइए इंटरचेंज करते हैं। क्या कर दिया हमने यहाँ पर, यहाँ पर हमने ये कर दिया, जो आर वन है उसे आर थ्री में इंटरचेंज कर दिया, यानी आर वन की जगह आर थ्री और आर थ्री की जगह आर वन को लिख दिया। तो देखिए are to को उसी प्रकार रहने दिया और जो आर थ्री था या जो आर थ्री था, आर थ्री था इसको हम आर वन की तरफ लिख दिए। तो आर वन में हो गया क्या, वन माइनस थ्री एंड के जीरो, और जो आर वन था उसे हमने कहाँ लिख दिया, आर थ्री में। तो क्या हो गया, थ्री माइनस वन टू रेशियो वन, ठीक। रेशियो हम बोल रहे हैं लेकिन आप लोग समझ जाएगा उसका अर्थ क्या है, संवर्धित आव्यूह का वो चिन्ह होता है, ठीक। इतना हो गया। अब हम क्या करें, अब आपको देखिए इसमें दो तीन फंक्शन मतलब दिख रहे हैं कि इसको जीरो करने का। अगर ये तीन है, तीन है तो R three is equal to कर दें अगर हम R three minus three R one तो क्या जीरो हो जाएगा, एकदम हो जाएगा। और एक चीज़ और दिख रहा है आपको, are to में दिख रहा है, are to में क्या दिख रहा है, are to में दिख रहा है R two minus two R one तो जीरो हो जाएगा, हाँ हो जाएगा। तो आइए क्रम क्रम से इसे अप्लाई करते हैं। सबसे पहले हम करते हैं are to को अप्लाई। तो are to को जब हम अप्लाई करेंगे इसमें तो आर वन को लिख लिया और आर थ्री को लिख लिया, are to को करना है यानी R two minus two R one, तो are to का फर्स्ट एलिमेंट टू है तो लिख दिया two minus two into R one, R one का फर्स्ट एलिमेंट वन है यानी two minus two into one यानी क्या हो गया जीरो। तो देखिए यहाँ पर लिख दिया गया जीरो। उसी प्रकार सेकंड को भी सॉल्व करेंगे R two minus two R one से, तो are to यानी one minus two into minus three यानी हो जाएगा सेवन। उसी प्रकार थ्री को करेंगे तो थ्री माइनस टू के हो जाएगा और यहाँ पर वन हो जाएगा। आप लोग करिएगा, हम तो आपको हिंट देते ही चल रहे हैं और सामने लिखा भी है, आप कैसे लिखा है आप लोग खुद सॉल्व करिएगा। कुछ आप लोग भी मेहनत कीजिए, नहीं तो आपका दिमाग जो है उसमें कोरोजन लग जाएगा, उसका भी संक्षारण होने लगेगा। और उसके बाद थर्ड इसमें जो अप्लाई करेंगे आर थ्री का, R three minus three R one करेंगे तो आर थ्री यानी आर वन are to लिख दिया, आर थ्री को चेंज कर रहे हैं तो आर थ्री का देखिए फर्स्ट एलिमेंट थ्री है और आर थ्री आर वन करना है तो three minus three into R one का फर्स्ट एलिमेंट वन है यानी हो जाएगा जीरो, तो हो गया जीरो। इसी प्रकार सेकेंड एलिमेंट को लेकर चलेंगे minus one minus three into minus three तो आएगा आपका एट, उसके बाद यहाँ बचेगा टू माइनस थ्री के, उसके बाद रेशियो वन लिख दिया जाएगा। इसको भी हम चेंज करते हैं, इसका भी हम उसी प्रकार से चेंज करते हैं जैसे सबको कर रहे हैं, ठीक ना। तो यहाँ पर हो गया मेरा क्या वन, तो वन हो गया। तो इसको और आगे अब चलते हैं। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, अब हम कर रहे हैं कि जीरो जीरो मिल गया, अब हमें आठ को जीरो करना है, किसको, एट को जीरो करना है। तो आइए एट को जीरो कर लेते हैं। तो कैसे करेंगे, देखिए हम करते कैसे हैं। अगर हम आर थ्री कर दें माइनस एट बटे सेवन are to कर दें तो क्या जीरो हो जाएगा, एकदम हो जाएगा। तो आर वन are to लिख दिया, आर थ्री करना है तो फर्स्ट तो जीरो होगा ही होगा। सेकंड करना है, एट है जो सेकंड एलिमेंट तो एट हो गया माइनस एट बटे सेवन हो गया, यही तो है, एट माइनस एक बटे सेवन इंटू are to क्या है सेवन, तो seven seven cancel, eight minus eight यानी इक्वल टू जीरो। उसी प्रकार इसमें भी करेंगे तो आर थ्री क्या है, आर थ्री दो माइनस थ्री के है, फिर माइनस एट बटे सेवन are to तो एट बटे सेवन हो गया, are to की वैल्यू थ्री माइनस टू के है तो थ्री माइनस टू के हो गया। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर वन माइनस एट बटे सेवन टोटल सॉल्व करेंगे तो माइनस वन अपान सेवन आने वाला है। तो इतना हो चुका। अब क्या करें, अब क्या करें, तो इतना जब हो जाएगा इसके बाद हम क्या करने वाले हैं, देखते हैं क्या करेंगे। यहाँ पर आपको माइनस वन अपान सेवन दिख रहा है, यहाँ पर भी सेवन दिख रहा है। तो अगर हम माइनस सेवन से अगर इसमें भाग दे देते हैं तो देखते हैं क्या आने वाला है। तो आइए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या किया, यहाँ पर हमने आर थ्री को चेंज किया माइनस सेवन आर थ्री में। किसमें? आर थ्री को चेंज किया माइनस सेवन आर थ्री में। तो आर वन लिखा, are to लिखा, R three minus seven R three करेंगे तो देखिए जीरो में करेंगे जीरो, इसमें करेंगे जीरो, और इसमें माइनस सेवन आर थ्री यानी माइनस सेवन से सब में मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पर माइनस फोर्टीन होगा, यहाँ प्लस ट्वेंटी वन होगा, और यहाँ पर देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक। और सेवन से सेवन कट जाएगा, एट बचेगा। और यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ पर आपका है प्लस, यहाँ प्लस हो गया तो आठ त्रिक चौबीस प्लस में होगा और माइनस सोलह के हो जाएगा। और यहाँ से जब भाग देंगे माइनस सेवन से तो माइनस सेवन अपान सेवन यानी बचेगा वन। तो देखिए यहाँ से हमें मिलने क्या वाला, हमको यहाँ पर क्या मिलने वाला है, मिलना ये वाला है। आर वन आर टू लिख दिया, आर थ्री को सॉल्व किया तो टेन प्लस फाइव के इसकी जगह हो गया। अब क्वेश्चन में क्या कहा था कि के बराबर माइनस टू के लिए संगत असंगत होगा, यही तो कहा है। तो टेन प्लस फाइव के को हमने नॉट इक्वल जीरो मान लिया, तो फाइव के यानी k equal to not equal minus two आ गया, k not equal minus two आ गया। अब आप लोग सोच रहे होंगे हमने नॉट इक्वल क्यों लगाया, नॉट इक्वल क्यों लगाया। अगर आपको हम बता दें, अगर के बराबर यहाँ पर अगर आपने माइनस टू रख दिया, के बराबर अगर आपने जैसे कि मान लीजिए के बराबर माइनस टू आपने रख लिया टेन प्लस फाइव की जगह, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका हो जाएगा जीरो, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जब जीरो हो जाएगा तो एक बार आप अपने मन में सोच लीजिए, जैसे कि टेन प्लस फाइव की जगह आपका क्या हो गया है, जीरो। क्या हो गया आपका, जीरो। तो जीरो हो गया है तो इसका जो क्या बोलते हैं रो ए आएगा, क्या आएगा, रो ए। तो रो ए मतलब ए का जो कोटि है, तो ए वाला आपका पूरा ही है, तो एक दो तीन, तो इसमें दो अशून्य पंक्तियां हैं, तो इसकी रो ए क्या होगी, टू होगी, टू होगी। और जब रो ए रेशियो बी का निकालेंगे, ए रेशियो बी की कोटि जब निकालेंगे तो पूरा लिया जाएगा, तो जिस जितनी अशून्य पंक्तियां होती हैं उतनी कोटि होती हैं, तो तीन होगा। तो यानी अगर के बराबर माइनस टू हम रख लें तो निकाय क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा। तो यही आपको प्रूव करना था, यही सॉल्व करना था। इस प्रकार से आप लोग क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। अब रो ए क्या है, रो ए रेशियो बी क्या है, ये सब आप लोग मैथ की पिछली वीडियो में देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन।
देख लीजिए आप लोगों को कुछ करना नहीं है, सीधे सीधे आपको सॉल्व कर लेना है कि एक किन मान के लिए समीकरण निकाय जो दिए गए हैं वो संगत हैं। तो संगत के लिए हमने क्या बताया था, rho A is equal to rho A ratio B. अगर सेम आ जाए, यहाँ पर रो ए क्या है, रो ए रेशियो बी क्या है, आपको बताया गया है। तो देखिए सबसे पहला काम इसको सॉल्व करने का यही तरीका है, ए एक्स बराबर बी के रूप में लिखा, तो ए एक्स बराबर बी का रूप देखिए लिख दिया हमने। जस्ट इसके तुरंत लिखा संवर्धित आव्यूह निकालना रहता है, तो इसका संवर्धित आव्यूह निकाल दिया तो कुछ इस प्रकार से मिला। अभी देखिए हम आपको बार बार नहीं बताएंगे कि इक्वेशन ए है, इक्वेशन ए है, तो इसमें ऐसे करें ऐसे करें, ये सब बेसिक तो बार बार कहते आ रहे हैं, थोड़ा फास्ट कीजिए, वीडियो भी लंबा हो जाएगा। इतना आ चुका है। अब जो आया है ए रेशियो बी संवर्धित आव्यूह जो आया है, इसी को हम सोपानक रूप या अपर ट्रायंगुलर Matrix के रूप में चेंज करेंगे। तो हमने आपको बताया था अभी जस्ट पिछले ही क्वेश्चन में, अगर आपको कहीं भी थर्ड में वन दिख रहा दिख जाए तो उसे ऊपर कर दीजिए, यानी फर्स्ट में एकदम कर दीजिए। तो हमने क्या किया यहाँ पर, हमने आर पर हमने आर वन की जगह आर थ्री कर दिया और आर थ्री की जगह आर वन कर दिया। तो देखिए ये जो आर थ्री था वो आर वन पर चला गया और जो आर वन था वो आर थ्री पर हो गया। बस इतना सब कुछ हो गया। उसके बाद अब इसी को हमें सोपानक रूप या ट्रायंगुलर Matrix में करना है, वो भी अपर ट्रायंगुलर Matrix में। देखिए जीरो करना है किसको, टू को, थ्री को और माइनस वन को हमें जीरो करना है। तो हम संक्रिया अप्लाई करेंगे are to के लिए, तो R two minus two R one करेंगे। फिर यहाँ से आप लोग आर वन लिखा, आर थ्री लिखा, are to को चेंज कर रहे हैं तो आप लोग देख लीजिए क्या क्या आ रहा है। तो इसको जब चेंज करेंगे तो R two minus two R one यानी are to है two minus two R one यानी टू इंटू वन यानी जीरो। उसी प्रकार से इसको करेंगे वन वाले को तो वहाँ पर माइनस थ्री आएगा और फिर वन वाले को करेंगे तो वन प्लस टू के आएगा और इस टू को करेंगे तो यह फोर आएगा। फोर कैसे आएगा ये देखते हैं। Are to है two minus two into R one, R one क्या है माइनस वन, तो ये क्या हो गया, ये हो गया फोर। उसके बाद देखते हैं क्या होगा। उसके बाद आपका आ गया और थोड़ा चलते हैं फिर आर थ्री के लिए जीरो करेंगे तो आर थ्री में जीरो कैसे होगा ये उसको देखते हैं। तो आर थ्री के लिए अप्लाई किया R three minus three R one, तो आर वन are to हो गया, आर थ्री में थ्री आर वन करेंगे तो फर्स्ट एलिमेंट आपका जीरो होगा, सेकंड के लिए करेंगे तो माइनस सेवन होगा, थर्ड के लिए करेंगे तो फोर के होगा और यहाँ पर फोर हो जाएगा। तो देखिए आप लोगों को कैसे सब करना है, आप लोगों को ही करना है। आप लोग सोच रहे होंगे हम आपको नहीं बता रहे हैं, लगभग आपको छः सात क्वेश्चन बता दिया गया, उसके बाद भी अगर आपको समझ में नहीं आया तो आपने समझ लीजिए अच्छे से पढ़ा नहीं है। तो संक्रिया लिखा गया है और इसी प्रकार से चेंज भी कर दिया गया है। अब उसके बाद और आगे चेंज कर रहे हैं इसमें आर थ्री को ही, तो क्या किया हमने three R three minus seven R two, क्यों किया, क्योंकि हमें माइनस सेवन को जीरो करना है। तो देखिए न्यू जो मिला हमें वो मिला zero zero minus two K minus seven और माइनस सिक्सटीन, ठीक।
तो देखिए समीकरण हमारे संगत कब होंगे, जब के की value minus seven by two के बराबर नहीं आएगी, यानी हमने लिख दिया minus two K minus seven is not equal zero, यानी अगर के की वैल्यू जो है वह माइनस सेवन बाई टू के इक्वल नहीं आएगी तभी असंगत होगा। तो कैसे होगा ये देखते हैं। अगर अगर के की वैल्यू सा माइनस सात बटे दो आ गई, अगर के की value minus K equal to minus seven by two आएगी तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका जीरो हो जाएगा। तो जीरो हो जाएगा तो संगत कहाँ रह जाएगा, जब जीरो आ जाएगा तो संगत कैसे होगा, नहीं होगा ना, क्योंकि रोए जो है वह अलग आने लगेगा और रो ए रेशियो भी अलग आने लगेगा। इसलिए जो के की वैल्यू आनी चाहिए वह सात माइनस सात बटे दो के बराबर नहीं आनी चाहिए। इस प्रकार से आप लोग इसे भी सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में भी सब कुछ देखिए वैसे कर लीजिए जैसे सब कुछ करते हैं सभी क्वेश्चन में। देखिए ए एक्स बराबर बी तक आपने कर लिया, कर लिया, आप लोग देख लीजिए, हम इसमें कुछ बताने वाले नहीं हैं आपको, बस जहाँ जहाँ जो वैल्यू है वही वही वैल्यू रखी गई हैं। अब इसका ऑगमेंटेड Matrix भी लगा लीजिए, इसका संवर्धित आव्यूह भी लिख लीजिए, ये भी आपको बताने वाली बात नहीं है, आप लोग उतना इंटेलिजेंट हो गए होंगे अगर आप अभी तक सात क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा तो। यहाँ तक हो गया। अब इसे हमें संक्रिया करके चेंज करना है, तो क्या करें, तो आइए देखते हैं करेंगे क्या, आप ही को करना है, हम नहीं कुछ करेंगे। हिंट समझ लीजिए आपको हम दे रहे हैं एक प्रकार से। तो फर्स्ट संक्रिया आर टू के लिए करेंगे, तो आर टू के लिए two R two minus seven R one करेंगे तो आएगा क्या, जीरो आएगा, माइनस फिफ्टीन आएगा, माइनस थर्टी नाइन आएगा और माइनस फोर्टी सेवन आएगा। ठीक, फिर नेक्स्ट संक्रिया जो होगी वो आर थ्री के लिए की जाएगी, जो कि है R three minus R one. तो R three minus R one है, तो देखिए क्या मिलेगा हमें, जीरो मिलेगा, जीरो मिलेगा, माइनस लेमडा माइनस फाइव मिलेगा और म्यू माइनस नाइन मिलेगा। अब आपको हम पूरा नहीं बता रहे हैं, संक्रिया आप ही को करना है, थोड़ा आप लोग भी अपने दिमाग का प्रैक्टिस करते रहें। ठीक, इतना हो जाएगा। अब अब क्या करना है, अब आपको हम बता दें क्वेश्चन में आपके क्या कहा है। क्वेश्चन में कहा है म्यू और लेमडा का मान ज्ञात कीजिए यदि अद्वितीय हल हो और कोई हल ना हो, अद्वितीय हल हो और कोई हल ना हो। तो देखिए सबसे पहले आपको तो रोए और रोए रेशियो भी निकालना है, रोए और रोए रेशियो भी। तो रोए का मतलब जो गुणांक आव्यूह है उसका रैंक और रोए रेशियो भी जो आपके संवर्धित आव्यूह है उसकी रैंक। तो देखिए ए की कोटि तीन हो जाएगी और रो ए रेशियो भी यानी पूरे की कोटि भी तीन आ जाएगी, अतः जो इसमें क्या चर रहेंगे उनकी संख्या कितनी होगी, तीन होगी। तो आपको हम बताते हैं जब अद्वितीय हल होता है, जब अद्वितीय हल होता है तो वह संगत होता है। तो देखिए यह तो आपका संगत है ही, संगत जब है ही तो देखिए तीनों समान में भी आए हैं, तो समान जब आए हैं यहाँ पर आपको एक और बात ध्यान देना है, अगर जो लेमडा की वैल्यू है वह माइनस पाँच के बराबर नहीं आएगी तो ही इसके अद्वितीय हल होंगे। अब आप लोग कहेंगे क्यों हमने नॉट इक्वल किया, तो हमने इसलिए किया यहाँ पर आपका ये हो गया। तो देखिए इसलिए यह जो है माइनस पाँच के बराबर नहीं आया है, नॉट इक्वल हमने किया है। क्यों किया है? क्योंकि अगर ये माइनस पाँच के बराबर आ जाता तो यह आपका संगत नहीं रह जाता, ठीक, और इनका अद्वितीय हल भी नहीं होता, क्योंकि आप लोग जानते हैं जो संगत होता है उन्हीं का अद्वितीय हल भी होता है। उसके बाद थोड़ा और आगे जब चलेंगे तो म्यू की बात करें तो म्यू की जो वैल्यू है वो भी हमने नाइन के बराबर नहीं की है, नॉट इक्वल ज़ीरो किया है। क्यों किया है ये सब आपको सोचना है, तो आप जब प्रैक्टिस करेंगे तभी समझ पाएंगे। तो जब नौ आ जाएगा तो देखिए आपका यहाँ जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर इसे भी नाइन के बराबर नहीं करना है। तो फर्स्ट आपका इस प्रकार हो जाएगा। सेकंड इसमें एक और कंडीशन का है, निकाय का कोई हल नहीं होगा। तो आप लोग ये भी जानते हैं कि जो निकाय है उसका कोई हल तब नहीं होगा जब कोटि बराबर नहीं आएंगी, यानी इसमें लेमडा की वैल्यू माइनस फाइव रख दिया जाएगा और म्यू की वैल्यू नाइन रख दिया जाएगा, तो निकाय का कोई भी हल नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, question number nine को हम नहीं बताएंगे, नहीं बताएंगे या क्यों नहीं बताएंगे आप लोग खुद देख लीजिए, क्योंकि सुसंगता की जो जांच की जाती है ये हमने आपको बताया है। सुसंगता की जो जांच की जाती है वो हमने आपको बताया है। और आपको ये भी बता दें तीन इक्वेशन दिए गए हैं, A X equal to B के रूप में लिख दिया और संवर्धित आव्यूह भी इसको हमने लिख दिया। और इसे आप लोग लिख सकते हैं A X is equal to zero भी आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि जो इसके इक्वल में बी की वैल्यू है टोटल क्या है, जीरो है, और केवल हम ए को ही चेंज करते हुए चलेंगे। लेकिन कोई बात नहीं, जीरो भी हो जाएगा तब भी कोई बात नहीं होगी। तो देख लीजिए आपके सामने सारी चेंजिंग की गई हैं। आर वन को ट्रांसफार्म करके हमने आर थ्री में किया है, उसके बाद नेक्स्ट अप्लाई किया है are to के लिए। इस प्रकार से अप्लाई करते हुए हम आगे चलते हैं तो फिर आर थ्री को अप्लाई किया है तो हमें ये मिला है, आपके सामने लिखा गया है, ये हिंट की तरह ही इसे आप लोग स्वयं करेंगे। उसके बाद और चेंज करते हुए चलें तो हम फिर आर थ्री को चेंज किए हैं तो हमें मिल गया जो हमें चाहिए था। क्या चाहिए था? अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स चाहिए था या सोपानक रूप चाहिए था। अब, अब सुसंगता की जांच करना है तो हमने बताया था आपको जब रो ए और रो ए रेशियो भी सेम आ जाएंगे तो क्या होंगे, वो संगत हो जाते हैं। तो देखिए रो ए क्या है, ए ही है, तो इसमें अशून्य पंक्तियों की संख्या कितनी है, टू है, तो इसकी क्या हो जाएंगी, कोटि टू हो जाएगी। और जब थर्ड वाला देखेंगे मतलब ए रेशियो भी पूरा देखेंगे तो इसमें भी अशून्य पंक्तियों की संख्या वन टू है, तो इसको भी कोटि टू हो जाएगी। और हमने आपको बताया था जब दोनों सेम हो जाते हैं तो क्या हो जाते हैं, समीकरण संगत हो जाते हैं। और आपको एक कंडीशन हमने वहाँ पर और बताया था, जब आपको रूल्स पढ़ाया जा रहा था, कॉन्सेप्ट पढ़ाया जा रहा था, आप लोग कॉन्सेप्ट को पढ़ते ही नहीं हैं, केवल एग्जाम, अ, चैप्टर को सॉल्व करने का प्रयास करते रहते हैं। इसलिए आप लोग पहले फार्मूले को देखते रहिए।
क्योंकि सुसंगतता की जो जांच की जाती है आपके चैप्टर में आएगा, बट यहाँ जीरो जो है यहाँ इसकी जगह वन लिख दिया जाएगा, यहाँ फाइव लिख दिया जाएगा, यहाँ सिक्स लिख दिया जाएगा जीरो की जगह। लेकिन जब जीरो दिया रहता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, अगर बता दें आपको, नोट डाउन करिएगा, अगर जीरो दे दिया है, बी की वैल्यू अगर टोटल जीरो दे दी गई है तो उस कंडीशन में ये रूल अप्लाई होता है कि जो आपके समीकरण आते हैं, जो आपके कोटि आती हैं, उसके बाद वो तो संगत होंगे होंगे, लेकिन उनका जो हल होगा वो अनंत होगा। और इस कंडीशन में जो x बराबर y बराबर z क्या हो जाते हैं, जीरो हो जाते हैं। ये रूल्स के अनुसार है, रूल में ऐसा ही दिखा लिखा गया, इसलिए इसे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम सीधे लिख देंगे, अतः जो दिया गया निकाय है वह संगत है, इसका अनंत हल होगा और इसका कोई भी अशून्य हल नहीं होगा, यानी x is equal to y is equal to z is equal to zero. यही आपका फाइनली आंसर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इस प्रकार चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पर क्या कह क्या कह रहा है, क्या कह रहा है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है कि अशून्य हल होगा। लेमडा का इसमें मान ज्ञात करना है जिसके लिए समीकरण निकाय अशून्य हल होगा। क्या कह रहा है, अशून्य हल होगा। तो जरा एक नज़र ऊपर भी देख लीजिए क्या कह रहा है यहाँ पर, अशून्य हल नहीं होगा। ऊपर क्वेश्चन में हमने अभी अभी क्या बताया आपको, अभी जस्ट ऊपर ही बताया था कि अगर b की वैल्यू जीरो आ गई, b की वैल्यू अगर जीरो आ गई टोटल, तो वहाँ पे जो x y z होते हैं उनकी भी वैल्यू जीरो के बराबर हो जाती है, यही तो बताया। लेकिन इसमें क्या कहा है, कंडीशन इसमें ये दे दिया है अशून्य हल होगा, लेकिन उसमें क्या होता था, अशून्य हल नहीं होगा। तो ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। और इसमें मान ज्ञात करना है, तो आइए इसको भी सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व आप ही करेंगे, लास्ट में हम थोड़ा हिंट दे देते हैं। तो ए एक्स बराबर बी के रूप में चेंज किया, उसका बाद इसका हमने संवर्धित आव्यूह निकाला, आर टू को इंटरचेंज किया आर वन में, क्योंकि जो एक है उसको हमने हमें ऊपर लेना था, यहाँ पर कर लिया। फिर उसके बाद आर टू को चेंज किया, R two minus two R one में, फिर आर थ्री को चेंज किया, R three minus four R one में, तो हमें इतना मिल जाएगा। फिर आर थ्री को हमने चेंज किया तो R three minus R two मिल गया, यही मिला। अब यहीं पर हमें, यहीं पर हमें लेमडा की वैल्यू निकालनी है। क्या निकालनी है, लेमडा की वैल्यू। तो लेमडा माइनस फोर एट आ गया और सबके इक्वल में क्या था, जीरो, तो हमने लिख दिया lambda minus eight equal to zero और लेमडा की वैल्यू मिल गई एट। यही आपको निकालना था। और कहा था अशून्य हल, क्या कहा है यहाँ पर, अशून्य हल होगा। लेमडा का मान ज्ञात करें जिसके लिए समीकरण निकाय इतना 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 का अशून्य हल होगा। तो देखिए जब लेमडा की वैल्यू एट हो जाएगी तो लेमडा माइनस एट है, तो एट माइनस एट यानी जीरो होगा, ठीक। जब यह जीरो हो जाएगा तो हमें क्या होगा, ये तो शून्य हल हो जाएगा, लेकिन अशून्य हल चाहिए। तो जब लेमडा बराबर एट आ जाएगा तो अन्य जो बचे हुए हैं उनका हम जब कोटि निकालेंगे, रोए निकालेंगे, रोए रेशियो बी निकालेंगे, जब रो ए रेशियो बी निकाल लेंगे तो दोनों क्या आ जाएंगे आपके सेम आ जाएंगे, तो असंगत होगा। तो जब संगत होगा तो उनके अद्वितीय हल होते हैं, तो वही उसमें कहा है, तो अशून्य हल होगा, मतलब उसके शून्य हल नहीं आने हैं। तो जब इनकी कोट को हमने हमें समान करना था तो इसलिए लेमडा की वैल्यू एट आ जाएगी, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में आपका चैप्टर थर्ड स्टार्ट किया जाएगा, वहाँ से आपके लगभग दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूरा डेफिनेशन सहित आपको वहाँ पर बताया जाएगा।